जहीं सात्यों एक बार फिर सो आगत्य बेस्ट एक्जम के यूटूब चैनल पर SSC GD कोस्टेबल रिक्रूटमेंट 2024 का एक्जम 20 परवरी से सुरू होने जा रहा है और इस बार बहुत बड़े-बड़े बदलाव है वो SSC की तरफ से किये गए है और ऐसे में बहुत सारे ब्यारती है जो लगतार SSC GD की तयारी कर रहे है उनकी तयारी भी अच्छी है क्योंकि बिला मेहनत हम सेलेक्शन ले नहीं सकते लेकिन इस बार दोस्तो मेहनत के साथ साथ में आपको एक और चीज़ का ध्यान रखना होगा क्योंकि negative marking को लेकर बहुत बड़े बदलाव है वो SSC की तरफ से इस बार कर दिये गए जिसका जो effect है वो बहुत कम SSC के इस बार के exam में देखने को मिलने वाला है तो दोस्तो कैसे इस बार आप लोग exam में 10 से 15 नमर अपने और ज्यादा बढ़ा सकते हैं तुक्का लगा के जी या दोस्तो मैं आपको बता दू कि तुक्का लगाना कोई बूरी बात नहीं है जब हमारा success हो रहे हम success हो रहे है या हमारा फाइदा हो रहा है तो बिल्कुल यहाँ पर हमें तुक्के भी लगा रहे चीए लेकिन तुक्के के साथ में यह तुक्के किन बच्चों के काम आएंगे तो जो महनत कर रहे हैं जो लगातार तयारी कर रहे हैं और जो हने एक बार 2 नमर, 4 नमर, 10 नमर या 15 नमर की वज़ा से भरती परक्रिया से बाहर हो जाते तो यहाँ पर 10 से 15 नमर भी आप बढ़ा सकते हैं तो कैसे आप लोगों को तुक्का लगाना है उसके साथ ही बात करेंगे कि negative marking का असर इस बार बहुत कम देखने को मिलने वाला है क्योंकि negative marking को लेकर SSE की तरफ से पहली बार SSE GD के एक्जाम में इतना बड़ा बदलाव किया गया है क्योंकि सबसे ज़्यादा जो डर रहता है वो रहता है negative marking का खीकास जो सही होने वाले क्यूशन है, वो भी वहाँ पर गलत हो जाते हैं, अगर आप ज़्यादा क्यूशन नेगेटिव कर देते हैं, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होने वाला है, इस बार आपके नंबर बढ़ने ही वाले हैं, चाहिए आप कितने भी क्यूशन आप करके आने वाले हैं लेकिन मैं आपको बता दू यह negative marking वाला और तुक्का मारने वाला जो फाइदा है वो किन अभ्यारतियों को मिलने वाला है और सबसे ज्यादा फाइदा किन अभ्यारतियों को होगा इसका तो बिल्कुल इस वीडियो में उसी के बारे में पूरी जानकारी आप लोग प्रप्रवाइब नेगेटिव मार्किंग के होते क्या हम ने तुका लगाना चीह या नहीं लगाना चीह तो बिल्कुल सारी जानकारी बताओं जो भी वच्चे चैनल पर पहली बार जुड़े चैनल को आप जरूर सब्क्राइब कर लिजिएगा ताकि इन फूचर आगे आने इस बार बहुत बड़ा बदलाव SSC GD के एक्जाम में किया गया है वो किया गया है किस बार आपकी जो नेगेटिव मार्किंग है वो यहां पर रहने वाली है 0.25 0.25 नेगेटिव मार्किंग रहेगी मतलब 1.8 नेगेटिव मार्किंग रहेगी 1.8 नेगेटिव मार्किंग क कर दी गई है सपोजली दोस्तो अगर आपको आपको 80 क्यूशन है जैसे कि एक जाम में आपके 80 क्यूशन आने वाले हैं 80 क्यूशन आप लोगों के या पर होंगे वो 160 नमर के होने वाले 80 Q-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C-C- इनी भारतियों को होने वाला है बाकी के जो क्यूसन है बाकी के जो 20 क्यूसन है वो आपको नहीं आ रहे हैं बाकी के 20 क्यूसन आपको नहीं आ रहे हैं इसका मतलब आप उन क्यूसनों को छोड़ के आएंगे तो भई आपका इसको 120 का 120 ही रह जाएगा लेकिन अगर आप इन 20 क में से एक क्यूसन भी अगर आपका गलत होता है या पांच क्यूसन आपके गलत हो जाते हैं चार क्यूसन आपके सही होते हैं फिर भी नेगेटिव मार्किंग का आपको फाइदा मिलेगा नुकसान नहीं होगा क्यूंकि यहां पर जो नेगेटिव मार्किंग होगी वो एक तो यह तो होगा रही कि 8 के 8 क्यूसन ही गलत हो जाएंगे अगर 8 क्यूसन गलत होते हैं तो एक क्यूसन आपका सही वाला क्या हो जाता है गलत हो जाता है लेकिन 8 तुक्के लगाएंगे तो यह कनपम है कि 2 से 3 तुक्के तो आपके बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे फिर भी आ यह चार नमर आपके 120 में एड होंगे और 120 से आपका स्कोर 124 चला जाएगा तो यह नेगेटिव मार्किंग का जो इस बार का है सी जीडी का नेगेटिव मार्किंग हो रहा है उसका असर बहुत कम है आठ क्यूसन अगर आप गलत करेंगे तब आपका एक चूसन सही वाला गलत होगा इसका मतलब negative marking बहुत कम है अगर आप 16 क्यूशन गलत करके आ रहें इसका मतलब भी 2 क्यूशन आपके सही वाले गलत होंगे तो इन्हें 16 में से हो सकता आपके 7 या 8 क्यूशन तुक्के में सही हो जाए लेकिन तुक्का आपको कैसे लगाना है और इसका फाइदा उनी बैरतियों को मिलने वाला है जिनकी महनत अच्छी है क्योंकि ऐसा तो होगा नहीं कि हम तुक्का लगा लगा कि स्कोर 14-145 पहुचा देंगे ऐसा बिलकुल नहीं होने वाला लेकिन इस तुक्के का फाइदा उन बैरतियों को मिलेगा जिसका स्कोर 120-25 तक जा रहा है और 10-15 नमर यहां से तुक्के वाले एड हो जाएगे तो उसका सलेक्शन इस बार की SSGD में हो जाएगा तो भई नेगेटिव मार्किंग का असर इस बार बहुत कम देखने को मिलने वाला है जो बचा यह सोच रहा है कि सर मैंने 60 QS Solomon किये है Сar Greenों किये हैं और यह 60 QS मैंने वही किये हैं जो मेरे को आ रहे थे और ऐसा होता नहीं है मैं आपको बता दू एकजाम में जब भी हम देके आते हैं तो हम 60 Qs करके आते हैं अपनी तरब से हम सारे Qs सही करके आते हैं क्योंकि हमें लगता है कि negative marking भी है हमें गलत Qs नहीं करना है लेकिन यहापर मैं बता दू जो 60 Qs आप सही करके आ रहे हैं जब आपकी answer की आती है तो यही 60 Qs आप लोगों के 40 Qs पे आ जाते हैं चेक करने के बाद में पता चलता है कि मेरे तो 40 Qs सही हुए हैं अगर मैं 40 Qs सही हुए हैं इसका मतलब आपका 80 नम्मर बने हैं और आपने यह सोच के आपने यह सोच के 60 Qs सही किये थे कि कटोप है वो 110 के लगबग जाएगी और मेरा सेलेक्शन हो जाएगा क्योंकि मैंने तो 60 Qs सही किये हैं इसका मतलब मेरा तो score 120 गया है लेकिन यहां पर answer की check करते हैं तब पता चलता है कि Qs क्यूशन आने वाले उनके गलत हो गए और सही वाला आकड़ा 40 Qs का ही बेट रहा है और 40 Qs अगर उनके सही हो रहे हैं इसका मतलब score है वो 80 पे जाके रूख चुका है कटो वही 110 15 पे चली गई तो यहां पर आप सेलेक्शन से वंचित रह जाते हैं लेकिन यहां पर फाइदा तब आपको मिलेगा जब आपके जब आपन 7 या 8 Qs भी सही हो जाते हैं तो आप इस 110 वाले आकड़े में फिर से पहुँ जाते हैं इसलिए मैं आपको बताता हूँ कि भई इस बार SSE GD का negative marking है वो बहुत कम कर दिया गया और इसका effect बहुत कम देखने को मिलने वाला है अगर आप serious है आप मैनत कर रहे हैं आपको लगत बूरी बात नहीं है जब हमें फाइदा हो रहा है तो वहाँ पर तुके लगाने चीए क्योंकि उससे हमें फाइदा होगा क्योंकि इस बार SSE GD की negative marking का असर है वो बहुत कम देखने को मिलने वाला है तो बहुत अच्छे से paper करके आना 20 फरवरी से आप लोगों का exam है वो श SSE का rule होता है समय से अगर एक minute भी अगर आप late हुए तो आपको gate entry नहीं दी जाने वाली है तो अच्छे से मैनत करते जाओ और last के समय में आपको ज्यादा से ज्यादा online test देना है जितनी ज्यादा आप online practice करेंगे उतना ही आपका score jump करेगा इसलिए मैं आपको बार-बार यह बोलता रहता हूं कि SSE GD का exam अगर आपको crack करना है तो आपको online test देना है जितनी ज्यादा आप test series लगाएंगे वो भी online उतना ही score आपका jump करेगा और जो बच्छे अभी तक test series purchase नहीं की है तो best exam का application डाउनलोड करके SSE GD की test series purchase कर सकते है प्रिविस येर के पूरे पूरे paper आपको मिल जाएगे और वहां से अच्छे से मैनत करके अच्छा score खड़ा कर सकते हैं दोस्तों आपका exam कितनी तारीकों है बिल्कुल आप comment box में comment करके आप हमें जरूर बताइएगा दोस्तों स्टूडियो में इतना ही मिलेंगे नए अपडेट के साथ में तब तक के लिए जेहिंद जेबार्ट